अस्थमा और COPD में क्या फर्क होता है? असल में जब किसी पेशेंट को समस्या आती है सांस लेने में, तो उसे लगता है कि ये अस्थमा की ही समस्या है। लेकिन यहाँ पर जब पेशेंट अपने टेस्ट कराता है, डॉक्टर के पास जाता है, तब उसे पता चलता है कि वो अस्थमा है या COPD. COPD क्या है? COPD का मतलब होता है क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी disease. दोनों में एक ही सिम्टम दिखाई देता है, सांस लेने में समस्या होना। लेकिन इन दोनों में क्या फर्क है, आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे और बात करेंगे, ताकि आप समझ सकें कि आपको अस्थमा की समस्या है या COPD की समस्या है। देखिए, अस्थमा की समस्या में क्या होता है कि जो हमारा एयरवे होता है वो inflamed हो जाता है, स्वेल्ड हो जाता है और हमारा जो mucus है वो ज्यादा बनने लगता है। यानी आपकी जो सांस लेने की जो नली है वहां पर सूजन आ जाती है और वो फूल जाती है, जिसकी वजह से सांस लेने में समस्या फील होती है। इसको हम अस्थमा कहते हैं। ये किसी भी कारण से हो सकती है, बट ज्यादातर इसके जो कारण है वो एलर्जिक देखा जाता है। हो सकता है वो डस्ट की एलर्जी से हो जाए या किसी चीज के खाने की वजह से वो एलर्जी हुई है, उसकी वजह से ऐसा देखने को मिलता है। क्योंकि हमारी जो बॉडी होती है उसमें एक इम्यून सिस्टम होता है, यानी उसका काम होता है एक सिक्योरिटी गार्ड की तरह। हमारे शरीर में जैसे ही कुछ ऐसा एंटर होता है जो हमारे इम्यून सिस्टम को लगता है कि ये हमारे शरीर के लिए खतरनाक या घातक हो सकता है, तो वो क्या करता है, हमारे एयरवेज में mucus को क्रिएट करता है। mucus यानी बलगम को क्रिएट करता है, ताकि वो जो फॉरेन बॉडी है, एजेंट है, जो इन्फेक्शन है, वो उसी में अटक के बाहर निकल जाए। इसी वजह से जो एयरवे है वो छोटा हो जाता है, narrow हो जाता है और सांस लेने में दिक्कत होती है। लेकिन अगर इसी के दूसरी तरफ हम बात करते हैं COPD की, यानी क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी disease की, तो उसमें क्या समस्या होती है, हमारे lungs के डिसीजेस के कारण जब हमें सांस लेने और छोड़ने में दिक्कत होती है तो उसे हम COPD कहते हैं। COPD की अगर हम बात करें तो इसको पूरी तरीके से रिवर्स करना या ठीक करना पॉसिबल नहीं होता है, इसको मैनेज किया ही जा सकता है। लेकिन अस्थमा को पूरी तरीके से ठीक किया जा सकता है होम्योपैथिक मेडिसिन द्वारा। ऐसी बहुत सारे पेशेंट्स हैं जिनको अपनी अस्थमा की प्रॉब्लम में होम्योपैथिक मेडिसिन से बहुत अच्छा रिलीफ मिला है और ये नई बात नहीं है, ज्यादातर लोगों को पता है जो भी सांस से रिलेटेड बीमारी के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन बेस्ट हैं। इसी के साथ साथ COPD में हमें एक कुछ बातों का ध्यान और रखना पड़ता है कि जो COPD की समस्या है, यानी जब आपको सांस लेने और छोड़ने में अचानक से कोई समस्या आने लगे, तो इसका फैमिली बैकग्राउंड से कोई लेना देना नहीं होता, यानी इसको हम जेनेटिक नहीं मानते हैं। अस्थमा में क्या देखा जाता है कि हो सकता है फैमिली में किसी को था इसलिए वो बच्चों में आ गया, लेकिन COPD में ऐसा कोई केस नहीं होता है। अस्थमा एलर्जी के कारण होता है, लेकिन COPD एलर्जी के कारण नहीं होता है। ये मैंने आपको बताया, ये lungs की अलग-अलग समस्या और बीमारी के कारण एक ऐसी कंडीशन पैदा हो जाती है जिसमें हमें सांस लेने और छोड़ने में दिक्कत होती है, इसको COPD कहा जाता है। नाम से ही हमें पता चल रहा है क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव। क्रोनिक यानी जो आपकी पुरानी समस्या है, ये एकदम से नहीं बनती है, ये धीरे-धीरे आपके अंदर जन्म लेती है, बढ़ती जाती है और एक टाइम के आने के बाद यहाँ पर आपको दिक्कत आनी शुरू होती है और टेस्ट के द्वारा आपको पता लगता है कि आपको COPD है या फिर अस्थमा है। लेकिन जो मैंने कुछ आपको इसके लक्षण बताए, कुछ बातें बताई, उससे आप बड़े आराम से ये समझ सकते हैं कि आपको समस्या है या COPD की समस्या है। लेकिन फिर भी अगर आपको बातें समझ ना आए तो आप अपना टेस्ट जरूर कराएं ताकि ये कंफर्म हो जाए कि आपको अस्थमा की समस्या है या COPD. दोनों में ही सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, लेकिन दोनों का ही जो ट्रीटमेंट है वो पॉसिबल है। बस फर्क इतना है कि अस्थमा को पूरी तरीके से क्योर किया जा सकता है और COPD को पूरी तरीके से ठीक नहीं किया जा सकता, उसको मैनेज किया जा सकता है। यानी आप एक अच्छा स्वस्थ हेल्दी जीवन जी सकते हैं सिर्फ कुछ चीजों को फॉलो करके। वो कौन सी चीजें हैं, क्या है, अगर आप जानना चाहते हैं, अगर आपकी फैमिली में किसी को अस्थमा या COPD की समस्या है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके Bharat Homeopathy के डॉक्टर्स की टीम से फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्ट कर सकते हैं, अपने सवाल पूछ सकते हैं और अपनी समस्या का समाधान भी जान सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करें। ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसी के साथ अब मैं आपसे चलने की इजाजत चाहता हूं। मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।